अब से ना ही कोई प्याज और टमाटर, ना ही कोई काजू और क्रीम, फिर भी बनेगी होटल वाली शाही मटर पनीर घर में बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए बनाते हैं, आपको बहुत पसंद आने वाली है। जिसको बनाने के लिए पनीर के लिए एक मैरिनेशन रेडी करते हैं, जिसके लिए एक चम्मच Mustard oil और उसमें थोड़ा सा आधा टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, बढ़िया सा कलर आएगा। एक चम्मच भर के Coriander powder, यहाँ मैं छोटी टीस्पून का यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। थोड़ी सी Kasuri Methi आधा टीस्पून, उसके बाद थोड़ा सा Balck Salt डालेंगे, काला नमक और थोड़ा सा सादा नमक। ये सारी चीज़ें मैरिनेशन में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती हैं। अब रेड चिली आप अपने चॉइस के हिसाब से डाल सकते हैं, मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाला है। उसके बाद 200 ग्राम पनीर था, उसमें से एक 160 ग्राम पनीर को मैंने इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। वो इसको हम डाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको हम क्या करेंगे, मैरिनेट करेंगे, अच्छे से कोट कर लेंगे। ये जैसे बहुत ही अच्छे से कोट हो जाएगा ना, तो जब आप इसको बनाओगे टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। तो देखो सरसों के तेल में बिल्कुल होटल वाला मैं आपको बना के खिलाने वाली हूँ। अब आपको क्या करना है, मैंने 160 ग्राम पनीर के हिसाब से आधा कप दही ले लिया है, उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर Red Chilli Powder डाल दिया है। साथ में डाला है मैंने Coriander powder और उसके बाद थोड़ा सा Cumin powder, ये रोस्टेड Cumin powder है वो भी डाल देना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। आपको थोड़ा गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा सा पतला भी कर सकते हो, पर बिल्कुल परफेक्ट है। इसको भी हम साइड में रखते हैं। अब देखिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बिना काजू के हम कैसे बनाने वाले हैं, तो ये है रॉ पीनट, जिसको आपको भुनना बिल्कुल नहीं है। डेढ़ घंटे के लिए आप जैसे ही इसको फ्रिज में रख दोगे ना, सॉरी फ्रीजर में रखना है, तो बस अब हाथों से हल्का सा प्रेस करोगे सारे छिलके बहुत ही अच्छे से निकल जाते हैं। इसके छिलके को निकाल लेना है और छिलके को निकालने के बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो अगर आप रोस्ट करते हो ना, तो रोस्ट करने से उसकी स्मेल आने लग जाएगी। इसको रोस्ट नहीं करना है, डेढ़ घंटे पहले फ्रीजर में रख दीजिए। उसके बाद उसका ऐसे हाथों से रब करके छिलका निकाल लीजिए। उसके बाद पनीर के जो किनारे के ऐसे अनइवन टुकड़े होते हैं ना, वो मैंने थोड़ा सा कट करके रख लिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है आधा कटोरी। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा पानी जाएगा, तो जो छोटे छोटे टुकड़े बचते हैं ना पनीर की, वो ज़रूर डालिए। थोड़ा सा आप दूध डालेंगे ना तो उसकी जो ग्रेवी बनेगी ना बहुत ही टेस्टी। अब जो काजू की जो ग्रेवी होती है ना, थोड़ी सी स्वीटी होती है, मीठा होता है, तो उसको मीठा बनाने के लिए थोड़ा सा मैंने शक्कर डालकर सबको अच्छे से ग्राइंड कर लिया। तो बढ़िया वाला काजू का पेस्ट तैयार है। तो अगर आप रॉ पीनट से बनाएंगे तो स्मेल कभी नहीं आएगी और आपको ऐसा लगेगा कि आप बादशाही पनीर खा रहे हो। तो बस आपको पैन लेना है और पैन में आपको कुछ भी नहीं डालना है, बस आपको ये पनीर की चंक्स डाल देने हैं।
उसके बाद बस हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से अच्छे से भून लेना है चारों तरफ। तो आप देखोगे पनीर के ऊपर से अच्छी सी ये मसाले की कोटिंग भी आ जाएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आपने देखा ना, हम मूंगफली से बिल्कुल काजू का पेस्ट बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी वाला। लेकिन आप उसको रोस्ट करोगे तो उससे वो ऑयल सेपरेट हो जाता है, उसकी खुशबू आने लगती है। तो आप उसको डेढ़ घंटे फ्रीजर में रखिए, उसके बाद हाथों से रब करेंगे, छिलका आसानी से निकल जाता है। उसको निकाल कर ग्राइंडिंग जार में आपको पीसना है। और देखते देखते हमारा पनीर भी बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है, तो हमें बस इसको निकाल लेना है। अब बनाना चालू करते हैं। तो मैं इसको Mustard oil में बना रही हूँ, यकीन मानिए बहुत पसंद आने वाला। तो एक चम्मच Mustard oil, उसमें थोड़ा सा एक चम्मच क्यूमिन सीड्स डाल देंगे। साथ में ये है दो लौंग और एक छोटी इलायची, ग्रीन इलायची। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जिंजर डाला है, आप ग्रीन चिली भी यहाँ पे डाल सकते हैं अगर आपको और तीखा खाना पसंद है तो। सबको अच्छे से भून लेंगे पहले। अदरक का कच्चापन जाना बहुत ज़रूरी है। अब मैं यहाँ पे इसको कलर देने के लिए थोड़ा सा डालूंगी यहाँ पे कश्मीरी रेड चिली पाउडर, हल्का सा, ज़्यादा नहीं डालूंगी, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्लेम यहाँ पर लो रखेंगे। अब आपको क्या करना है, जल्दी से डालना है दही वाला बैटर, चलाना है नहीं तो कर्डल हो जाएगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और साथ में आपको डाल देना है काजू का पेस्ट और चलाते तब तक चलाते रहना है जब तक इसमें अच्छा सा बॉयल नहीं आ जाता। फ्लेम को हाई कर दीजिए और अच्छे से इसको बॉयल होने दीजिए, नहीं तो ये फट जाएगा दही, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसको चलाते रहेंगे कंटिन्यू, चलाते चलाते आप देखोगे अच्छा सा बॉयल आना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छा सा बॉयल आ गया है और बस ज़्यादा कोई मसाले नहीं लगते, मिनटों में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। अब नमक टेस्ट कर लीजिए आपको कैसा लग रहा है। थोड़ा मीठा लग रहा था जैसे कि शाही मटर पनीर का टेस्ट होता है। लास्ट में बस हमें क्या करना है, पनीर को डाल देना है। साथ में मैंने थोड़ा सा ही मटर डाला है यहाँ पर, क्योंकि ग्रेवी मेरे पास थोड़ी सी है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, या आपको मटर नहीं डालना है तो शिमला मिर्च को भी मैरिनेशन में डालकर उसको भी पनीर के साथ भून लीजिएगा, वो डालना है। और इसको बस आप इसको आराम से मिक्स करके ढक दीजिए लो फ्लेम में, आराम से पकने दीजिए इसको। अब देखोगे पकते पकते कितना प्यारा ऑयल सेपरेट हो गया है, पनीर आपका बनके तैयार हो गया। आपने देखा ना, वही रिच ग्रेवी के साथ वही कलर, वही टेक्सचर और इतना गाढ़ा, कोई कह नहीं सकता कि ये बिना काजू का और बिना प्याज टमाटर के बनके तैयार हुआ है। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और चलिए इसको गर्मा गर्म सर्व करते हैं रोटी के साथ, पराठे के साथ, बहुत टेस्टी लगता है। इसको आप ट्राई करें तो बहुत पसंद आने वाला है। तो प्याज टमाटर बहुत महंगे हो गए हैं, तो अभी आप बिना प्याज टमाटर के बहुत ही टेस्टी वाली ये बिल्कुल शाही मटर पनीर घर में बना सकते हैं या Shahi Paneer शिमला मिर्च बना सकते हैं। पसंद आए चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वाली पनीर की रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए बाय।